हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है Skilled Hindustan में। आज भाई एक कंफ्यूजन रहता है कि भाई तीन तरह के कैटेगरी हैं, एक ITI वाला है, एक Diploma वाला है, एक B.Tech वाला है। तो यहाँ पर हमने एक लिख लिया भाई, एक ITI है, एक Diploma है और एक बंदा है भाई B.Tech वाला है। ये कौन सा बंदा, कौन सा बंदा कहाँ तक जा सकता है, कितना पैसा कमा सकता है, किस पोजीशन तक जा सकता है, ये भी बहुत सारे कंफ्यूजन रहते हैं। स्टार्टिंग कैसे करनी पड़ेगी, क्या कुछ होगा, हाँ आपकी लाइफ से रिलेटेड चीज़ है दोस्त, तो ध्यान से देखिएगा। आपकी लाइफ से रिलेटेड है, आप कैसे जा सकते हो, आपको यहाँ से एक राइट डायरेक्शन मिल जाएगी कि आप कैसे जाओगे और क्या होगा। जो एक माइंड में एक अलग सा कंफ्यूजन रहता है ना, वो दूर हो जाएगा। भाई एक ये मैं मानता हूँ, मैं इसको मैं एक सिंपल तरीके से क्या समझाता हूँ कि भाई एक ये ये घर है, इसमें स्टोरीज बनी हुई हैं, इसमें स्टोरी बनी हुई है। ये फर्स्ट, ये फोर्थ फ्लोर है, थर्ड फ्लोर है, सेकंड फ्लोर है और आ, ये तो ये चार फ्लोर्स हैं जो ये चारों लोग ITI, Diploma और B.Tech वाले चढ़ सकते हैं। बट कौन कहाँ तक चढ़ सकता है, कैसे क्या रहेगा। कई बार भाई B.Tech वाला है, सर मैं तो इंजीनियर हूँ। दोस्त आप इंजीनियर नहीं हैं अभी, आपके पास क्या है, खाली इंजीनियरिंग की डिग्री है। जब आप interview के लिए जाएंगे ना, यही एक चीज़ होती है जो हमें बार बार रियलाइज कराती है कि भाई नहीं, क्यों आगे नहीं बढ़ रहा हूँ। भाई सबसे पहले अपने माइंड को कमांड दो कि आप एक इंजीनियर नहीं हो, आपके पास एक इंजीनियर की डिग्री है, आपके पास सिर्फ एक इंजीनियर की डिग्री है। अगर ऐसा इंजीनियर होते तो भाई करके देखो ना अपने घर पे कुछ ना कुछ। क्या सीखा आपने, पढ़ाई की है और इंजीनियरिंग की डिग्री ली है, आपको प्रैक्टिकल चीज़ें करनी बाकी है। हाँ, आप इस टॉप फ्लोर तक जा सकते हैं, इस टॉप फ्लोर तक B.Tech वाला जा सकता है, बट कैसे जा सकता है भाई? जाने का रास्ता तो यहीं से है, जाने का रास्ता तो यहीं से है। तो वही बात करेंगे आज हम। तो ये कंफ्यूजन रहता है भाई, मैं भाई मैं तो यहाँ तक जा सकता हूँ, मैं तो B.Tech इंजीनियर हूँ। भाई B.Tech इंजीनियर आप नहीं हैं अभी, आपके पास, आपके सर मेरे पास B.Tech की डिग्री है आपके पास में। तो इंजीनियर कब बनेंगे? जब इस चौथी मंजिल के पास आप पहुंच जाएंगे, या एक यूं जो रहेगा, एक टीम रहेगा, उसको हाँ भैया अरे सब कुछ ये बताइए, ऐसा होगा ऐसा होगा। आपके जूनियर ने पूछा सर ये चीज़ फॉल्ट आ रही है, कैसे करें? भाई मुझे नहीं पता। भाई नहीं पता तो आप इंजीनियर किस चीज़ के हैं? सिस्टम क्या होता है, एक टेक्नीशियन होता है, सुपरवाइजर होता है, इंजीनियर होता है और उसके ऊपर एक मैनेजर होता है। तो टेक्नीशियन से कोई काम नहीं आ रहा, सुपरवाइजर से पूछा, सुपरवाइजर से नहीं आ रहा, सुपरवाइजर इंजीनियर से पूछेगा। बट मेरे पास तो इंजीनियरिंग की डिग्री है, बट नॉलेज नहीं है। तो दोस्त you are not a engineer. तो आपको नीचे से होके जाना है और Skilled Hindustan उसमें आपकी पूरी मदद करेगा। आपके पास जॉब नहीं है, सौ परसेंट Job Placement भी देते हैं। एक ITI वाला बंदा है, उसने जॉब स्टार्ट की as a technician. Technician job मिलना भी बहुत मुश्किल है आज, आज के दिन। किसी को भी प्राइमरी जॉब, अरे सर मैं कैसे भी कर लूँगा, इंटर्नशिप करते हैं, कुछ सीखने को नहीं मिलता, बहुत कम पैसे में आपका यूटिलाइजेशन कर लिया जाता है। हाँ यही सच्चाई है, बहुत कम पैसे में उनको एक लेबर मिल गई है जिससे कुछ काम करा रहे हैं। आपको टेक्नीशियन है तो भाई आ, आ, आपको ट्रेनिंग में ले लिया जाता है, टेक्नीशियन ट्रेनिंग। आप डिप्लोमा है या B.Tech है तो जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग में ले लिया जाता है। भाई जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग से क्या मतलब है आपको? क्या उस इंजीनियर लेवल की नॉलेज क्या दी जा रही है वहाँ पर? नहीं दी जा रही है। तो आपको क्या करना है, आप Skilled Hindustan ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ से सीख सकते हैं। अभी हम बात करें कैसे कैसे जाएंगे। भाई एक ITI वाला है, उसके लिए ये एक मैक्सिमम जगह है। एक ITI वाला सिर्फ यहाँ तक जा सकता है। भाई वो एक स्टार्टिंग करेगा टेक्नीशियन से, तो स्टार्टिंग किससे करेगा? टेक्नीशियन से स्टार्टिंग करेगा। टेक्नीशियन में रहेगा दो महीने, चार महीने, छः महीने, साल भर, दो साल, जितने दिन उसकी कैपेबिलिटी होगी या जिस हिसाब से उसने अपना गोल बनाया होगा। और फिर नेक्स्ट पोजीशन पर सुपरवाइजर, सुपरवाइजर पर जाके वो उसकी कहानी रुक जाती है। सुपरवाइजर पर जाके उससे आगे बेचारा नहीं जा सकता, क्योंकि जो नॉर्म्स हैं किसी भी पोजीशन के लिए वो वहीं आके स्टक हो जाते हैं 99%। ठीक है, तो सुपरवाइजर में आकर रुक गया। सुपरवाइजर की जो सैलरी होती है उससे आगे, अगर उससे आगे बढ़ना है उसको डिप्लोमा या B.Tech करना पड़ेगा। नहीं किया है, आप स्टक हैं तो आगे बढ़िए, उसके लिए कीजिए कहीं से डिप्लोमा B.Tech कीजिए, रास्ता हम आपको बताएंगे कैसे जाना है। हम यहाँ पर पहुँच गए, भाई ITI वाला बंदा है, बन गया। अभी आई ITI वाला सुपरवाइजर तक पहुँच गया, बस स्टॉप लग गया उसका, उसका ब्रेक लग गया भाई। अभी कौन सी की बात करते हैं, डिप्लोमा वाले की बात करते हैं। डिप्लोमा आता है भाई, ये उसने एज ए टेक्नीशियन ज्वाइन किया और मैंने बताया ऐसे ही जॉब नहीं मिल जाएगी टेक्नीशियन की, नहीं मिल रही है तो आप Skilled Hindustan से संपर्क कर सकते हैं। ट्रेनिंग लेके किसी की बिना रिक्वायरमेंट के आपको जॉब मिल सकती है, हाँ वो भी हंड्रेड परसेंट। आपने एक टेक्नीशियन या मल्टी स्किल टेक्नीशियन से जो से स्टार्ट किया, जैसे कि हमारे कोर्सेज हैं अलग अलग हैं, अगर आप एक अच्छा वाला इलेक्ट्रिकल एडवांस कोर्स जैसे टू है, टू पॉइंट ओ है, वो लेते हैं तो आप कम से कम एम एस टी में जाते हैं, अगर पुराना एक्सपीरियंस है तो सुपरवाइजर में जाते हैं। आपने एक कोर्स कंप्लीट किया, आपके पास ऑलरेडी नॉलेज है तो आप टेक्नीशियन या मल्टी स्किल टेक्नीशियन में जाते हैं, वहाँ पर दो तीन चार महीने काम करते हैं, देन आप आगे बढ़ते हैं सुपरवाइजर पोजीशन।
की तरफ आप आगे बढ़ते हैं, आप एक सुपरवाइजर बनते हैं, वहाँ पर रुकते हैं थोड़े से, क्योंकि सुपरवाइजर में बहुत कुछ काम करना होता है। छः महीने आठ महीने आप वहाँ रुकते हैं, and then you try for a engineer, shift engineer के असिस्टेंट शिफ्ट इंजीनियर के लिए जाएंगे, शिफ्ट इंजीनियर आप बन जाएंगे। शिफ्ट इंजीनियर के बाद में भाई फिर आपको कुछ मेहनत करनी पड़ेगी एक दो साल, फिर आप असिस्टेंट मैनेजर या मैनेजर तक के आप जा सकते हैं। तो एक मैनेजर लेवल तक एक डिप्लोमा वाला डिप्लोमा वाला एक मैनेजर लेवल तक जा सकता है, ठीक है। इसमें भी सेवेंटी परसेंट सेवेंटी परसेंट कंपनियां कहती हैं ठीक है भाई, अदरवाइज जो बची हुई तीस परसेंट है, मतलब हंड्रेड परसेंट B.Tech वाला तो कहीं भी जा सकता है। तो क्या होता है कि ऐसे आके यहाँ पे आके कहानी रुक जाती है, यहाँ पर आके एक डिप्लोमा वाले की कहानी रुक जाती है, और B.Tech वाला सेम जैसे डिप्लोमा वाला चला है उसी तरह सेम चलता है। वो पहले टेक्नीशियन या मल्टी स्किल टेक्नीशियन में ज्वाइन करता है, कुछ दिन काम करता है। कुछ दिन काम करना क्यों ज़रूरी है? मैं कहता हूँ दोस्त, एक अच्छा टेक्नीशियन ही एक अच्छा मल्टी स्किल टेक्नीशियन बन सकता है, एक मल्टी स्किल टेक्नीशियन ही सुपरवाइजर बन सकता है, ये और एक अच्छा सुपरवाइजर ही एक अच्छा इंजीनियर, और एक अच्छा इंजीनियर ही एक अच्छा मैनेजर बन सकता है। तो चीज़ें सीखनी है, क्विक सीखनी है, आप कितने क्विक लर्नर हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बट Skilled Hindustan ज्वाइन करके सब लोग बहुत क्विक लर्नर बन जाते हैं, क्योंकि देखो चीज़ों को समझाने का तरीका क्या है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो आप आगे बढ़ते हैं और आप एक manager, senior manager, AGM, DGM किसी भी पोजीशन तक जा सकते हैं। तो इस तरह क्या है, आपके बीच में कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, कुछ नहीं है, आपकी लाइफ स्मूथ चलेगी, सब कुछ बढ़िया चलेगा। अभी क्या है, कुछ कंफ्यूजन है और कुछ जानना चाहते हो तो कमेंट करके बताओ और आपको सॉल्यूशन देते हैं। हम लोगों ने गवर्नमेंट प्रिपरेशन की भी तैयारी की, गवर्नमेंट की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। अभी Skilled Hindustan एक्सपेरिमेंट है हमारे पास में, Skilled Hindustan ऑटोमेशन है, जहाँ पर आप फ्री पीएलसी भी सीख सकते हैं। अभी मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में। जय हिंद, जय हिंदुस्तान।